Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So JNU post graduate का जो शेड्यूल है, आज हम लोग इसी के बारे में बात कर लेते हैं। ये पीजी का शेड्यूल है for the academic year 2023-2024। So बहुत सारे कैंडिडेट का ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर जो है final after the application form and all, फिर सब रिजल्ट कब आएगा। सो uh, जो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का जो सबमिशन का जो डेट है वो टेंथ ऑफ अगस्त तक है। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट अभी तक अप्लाई कर लें। टेंथ ऑफ अगस्त ये लास्ट डेट है, उसके बाद शायद ही एक्सटेंड हो। उसके बाद फिर सिर्फ जो है फोर करेक्शन एंड ऑल का स्टार्ट होगा। जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है, ये फर्स्ट मेरिट लिस्ट आपका सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को रिलीज़ की जाएगी। ये टेंटेटिव डेट है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त में ही रिलीज़ हो जाएगी। प्री इनरोलमेंट रजिस्ट्रेशन, इसका मतलब होता है कि जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है तो उनके पास समय होता है अपना सारा डॉक्यूमेंट एंड ऑल अपलोड करने का। उसके बाद जो सेकेंड मेरिट लिस्ट है, if any and supernumerary seats, मतलब जो डिफेंस कोटा के जो सीट्स हैं वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को आ जाएगा। और एक बार मैं बता दूं कि शायद ही कभी ऐसा होता है कि बहुत ही कम कोर्स के लिए आपका सेकेंड मेरिट लिस्ट निकलता है, लेकिन इस बार चांसेस है कि सेकेंड मेरिट लिस्ट निकले, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी बहुत सारे कैंडिडेट्स का एडमिशन जो है वो आपका जो है सीयूईटी के थ्रू हो रहा है और उसका भी रिजल्ट जो है सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को ही आएगा। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनका दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी नाम आ गया है और जेएनयू में भी नाम आ गया, तो उनको किसी एक जगह लेना होगा। तो बहुत सारे कुछ कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको हॉस्टल अगर इधर नहीं मिल रहा है तो वो जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी शिफ्ट होंगे, तो फिर वो जो है चांसेस हैं कि सेकेंड मेरिट लिस्ट आएगी। और इसके बाद जो है अगर फिर बात आ जाती है फाइनल वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, तो यहाँ पे क्या है, ये जो डेट्स दिए गए हैं यहाँ पे आपको जाके जेएनयू जाके अपने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं और वेरिफिकेशन होता है। और इसके बाद फिर भी मान लीजिए ये release of final list in case ऐसा अगर होता है कि कुछ कुछ और भी सीट वैकेंट रह जाए तो फिर नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर के बाद, और डेडलाइन जो है आपका ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर यानी कि अक्टूबर से जो है आपका क्लासेस स्टार्ट हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा क्लासेस एंड ऑल। सो इस हिसाब से भी आप प्लान कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो आपका सीट, जो ब्लॉक सीट होती है, जो प्री इनरोलमेंट रजिस्ट्रेशन होता है, ये सारा तो आपका ऑनलाइन हो जाता है, लेकिन ये जो फिजिकल वेरिफिकेशन है इसके लिए आपको जेएनयू आना पड़ेगा। और फिजिकल वेरिफिकेशन के बाद और इसके बाद जो है फिर क्लास स्टार्ट होने में थोड़ा सा समय है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज़ का, तो इस डेट में फिर जो है आप प्लान कर सकते हैं कि किस तरीके से टिकट लेना है। और अभी टिकट नहीं लेना है क्योंकि यहाँ पे जो डेट है अलग-अलग कैंडिडेट के लिए अलग-अलग डेट निकल कर आते हैं, ये नहीं कि आप किसी भी डेट में पहुँच गए एडमिशन के लिए।
आपको जो है प्रॉपर बताया जाएगा कि आपको कौन से डेट में जेएनयू आके अपना फिजिकल वेरिफिकेशन कराना है, सारा डॉक्यूमेंटेशन कराना है। तो डेट रिलीज़ की जाएगी। लेकिन एटलीस्ट आप ये कर सकते हैं कि अगर आपका स्कोर अच्छा है, अगर आप लास्ट ईयर से कंपेयर करें, देख पा रहे हैं कि आपका स्कोर अच्छा है, एडमिशन हो सकता है, तो आप उस डेट के अनुसार से भी अपना प्लानिंग प्रोसेसिंग कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ अच्छी बात है कि सेवनटीन ऑफ अगस्त को जो फर्स्ट लिस्ट आएगी और अगर हम बात करते हैं फिर से जो फिजिकल वेरिफिकेशन, तो 15 से 20 डेज़ का डिफरेंस है, तो इसमें भी आप तत्काल में या किसी भी तरीके से टिकट लेके अपना प्लान कर सकते हैं। बाकी एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप लोग 8448878849 पे कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। और जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप लोग इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके इंक्वायरी कर सकते हैं regarding the classes, previous papers, test series, everything. इसके अलावा भी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है जो आप जानना चाहते हैं, तो आप जो है कमेंट में कमेंट कीजिए and will try to answer it as soon as possible. So thank you and we wish you all the best.